असलाम अलेकुम वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल टेस्टी फूट विद मर्यम आज मैं मज़ेदार से शामी कबाब बनाने लगी हूँ जो के देखें कितनी खुबसूरत इसकी लोक्तारी है और बाइडिंग बहुत अची है इसको बनाना बहुत ही असान है चलें तो ज तो जो अच्छी जो फूट फूट यूट लेंगे टेस्ट इसे बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है तो तेस्पोन यह जादा कर सकते हैं तो टेबल स्पून हम जिंजर गार्लिक पेस्ट लेंगे ट्वेल्ब मैंने यहां पर लीए है रच चिली जो फ्रेश होती है ठीक है इसके बाद हमने सिनेमम तीन ले लिए स्टेक्स कड़ी पता तीन ले लिए हैं और जो काली मिर्च ले ली है ब्लैक पेपर जो जिसको कहते हैं थाबत ले ले लिए हैं चार अदद मैंने भड़ी लाइची ले ली है और एक जो है ना मुझे दो जैफल के सौरी पीसिस ले लिए हैं चोटे-चोटे इन से को मैंने 1 फ कपडे के अंदर मलमल के कपड़े के अंदर बांद लिये है एक्ट्रा कपड़ा मैंने काट तीया है बांद से यह होगा कि यह हमने बाद में कूटना नी पड़ेगा नेक्स अमने 1 अड आफ कप चना दाली है 1.5 kg ही मैंने जो उ तो डाल दी वह तक्रीब तीन चार गिंटे पहले सूखी वी थी चिकन एड कर दिया और इसके साथ ही जो तमाम मैंने ड्राइब मसाला जाता पहले हमने लिखे हैं वह तमाम इसके अंदर डाल देंगे और बहुत ही यह मज़े के फ्रेंड्स बनने वाले हैं जरूर इसको बना सकते हैं क्योंकि सॉल्ट तो बाद में डाला जा सकता है तक्रीब इसमें मैंने टू कप सारा पानी मिला आके डाला यह देखें बहुत ज़्यदा पानी नहीं है देखें दस मिनट के बाद काफी जोंसा ना यह चिकन भी होने लग पड़ा है और दाल भी क्योंकि दो तीन ग मैंने को खोला यह देखें सारा गल चुका इसका पानी अच्छे से ड्राय हो चुका था थोड़ा सा वैट था लेकिन थंडा होने के बाद थीक हो गया अब इसको मैं अच्छी तरह जोंसा है ना वह कर लूंगी ग्राइंड कर लूंगी आपके पर सगर्गी मशीन नहीं है तो कोई मसला नहीं है आप इसको कुंडी डंडे के साथ भी कर सकते हैं यह देखें एक अच्छा यक्जान सा जोंसा ना वह बन गया है इसके बाद इसके अंदर मैंने प्यास और एक अदर प्यास डाला था और दो टेबल स्पून आप लगा लें धाई टेबल स्पून जों अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं बाद में हाफ-ाफ करूंगी और मैं एक्स पे भी डाल लेती हूं कि वह बाइंडिंग में जोंसा है ना वो फिर बिलकुल परफेक्ट बनते हैं बिलकुल अलादा नहीं होते और बहुत अच्छे बन जाते हैं चाहे आप चिकन के बनाए तो चाहें दूसरे बनाएं यह देखें धनिया और जो है हमारा प्यास मेंस हो चुका है स्टेज पर मैंने सॉल्ट चे कहा तो मुझे थोड़ा सा कम लगा और तकरीबन मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून जो है ना वो सॉल्ट और एड़ किया एड़ करने के बाद मैंने दाल दूँगी और हाफ के अंदर जो है वो नहीं डालूँगी हाफ को मैंने लादा कर लिया है और बाकी हाफ के अंदर ग्रीन चिली डाल के अच्छे से मिक्स कर रही हूं तो चलते हैं अपने नेक्स टेप की दरफ जी तो फ्रेंड्स फाइनली हमारा जो फाइनल चुका है इस तरह हाथ से भी पहले मैंने आपको बनाने सिखाए हूए है सांची के साथ बनाने लेकिन हाथ से भी देखें बहुत अच्छी शेप बन जाती है इसी तरह मैं अपने सारे कबाब बनाऊंगी और फिलहल अभी में चार से पांच अदर जो है वो फ्राई तो लेकिन यह है कि जब फ्रीजर में रख लेना तो फिर उसके बाद दुबारा से एग लगाएं तो बहुत खुबसूरत लुक आती है और बहुत ही मज़े का जो है ना फ्रेश फ्रेश टेसा आ जाता है तब चार से पांच अदर मैं बनाऊंगी बाकी फ्रीज करके रख यह देखें हम इसको शेलो फ्राइए करेंगे बहुत जदा गीनी डालना दो टू टेबल स्पून मैं तकरीबन ओल डाला है जितने साथ साथ करें बनाते चाहें थोड़े थोड़े में बनाएं तो वह ऐल काम यूस होता है और इतनी निकें कितनी खुबसूरत इनकी लुक बहुत ही मज़े का टेस्ट बन रहा है तो जरूर बनाएं ट्राइ कीजिए और बहुत पर्फेक्ट बन गें इनको मैं डिशावट कर लूँगी और यह देखें मैं इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्फ करनी हूं आपको अगर केचप के साथ करना है तो केचप के साथ कर लें ग्रीन चटनी की रेसिपी भी मेरी वीडियो मेरे चैनल पर है उसको भी देखिएगा यह देखें कितने अच्छे जो है यह माइंड हो चुके है और बहुत ही मज़े के बने थे उमीद है मेरे दोस्तों को मेरी आज की रेसिपी पसांदा ही होगी इचाद़ लेने से पहले चोटी सी रेक्वेस्ट है मेरी वीडियो को लाइक चैनल को सबस्क्राइब और फ्रेंड और फेंड फेंड लिए बिलकुल फ्री है आपके लिए बिलकुल फ्री है अलाहाफेज